नमस्कार स्वागत है आपका सीन्यूस भारत में और मैं हूँ आपके साथ जोती श्रवास्ता देश में आच चाहे कुछ हो रहा हो या ना हो रहा हो महिलाएं कहीं न कहीं पहले से जादा सशक्त जरूर हुई हैं और इस काम में सरकारी योजनाई खुब कामा रही है पियमोदी अकसर कहते नजर आते हैं कि महिलाओं को आगे बढ़ाएंगे और कई जगा इस बात को उन्होंने साबित भी किया है वैसे तो महिलाओं के लिए सरकार कई योजनाई चला रही है लेकिन एक ऐसी भी योजना है जो महिलाओं को जबरदस तरीके से सशक्त और तेज बना रही है और वो योजना है नमो ड्रोन दीदी योजना आपको याद होगा जब बीते मार्च में कोने कोने से गाउं की लड़कियों ने प्रधान मंत्री नरींद मोधी के साथ खेतों के करीब ड्रोन उड़ाया था पहली 1100 प्रशिक्षिट ड्रोन दीदी ने एक साथ पिया मोधी के साथ अपनी सफलता को सेलिब्रेट किया था इसके बाद लोगों की मन में ये सवाल आये कि ड्रोन की मदद खेती में कैसे ली जा रही है लोगों की मन में सवाल है कि ये नमो ड्रोन देदी योजना क्या है आपको बता दें कि ये योजना कमाल की है और अगर आपने इस योजना का लाब ले लिया तो आपकी किस्मत बदलनी तो तै है देखिए ये रिपोर्ट हमारे देश में न जाने कितनी महलाई हैं जो पाइलेट बन प्लेन उडाने का सपना देखती हैं मगर कभी हालातों को कभी किस्मत की वजो से अपना सपना पूरा नहीं कर पाती लेकिन सरकार की एक योजना उनको पाइलेट तो नहीं लेकिन हवा की उचाईउं को छूने का मौका जरूर दे रही है दरिसल हम बात कर रहे हैं नमो ड्रोन दीदी योजना की जिहां नमो ड्रोन दीदी योजना मोधी सरकार का एक इनोवेटिव प्रोग्राम है इस योजना को शुरू करने का मकसद देश की महलाओं को सशक्त बनाना और उन्हें आत्म निर्भर बनाने का है इस योजना के तहट देश की महलाओं को सरकार की ओर से ड्रोन उणाने डेटा विशलेशन और ड्रोन की रखरकाव से जुड़ा प्रशिक्षन दिया जाता है अब आप सोचेंगे कि आगर इससे क्या फायदा होगा तो वो भी बता देते हैं मोधी सरकार की नमो ड्रोन दीदी योजना से मुख्य रूप से तीन फायदे होगे इस योजना के तहट महलाओं की आमदनी तेजी से बढ़ेगी खेती के लिए पेस्टिसाइड और फर्टिलाइजर की खपत में बड़ी कमी आएगी योजना की मदद से किसानों की कृशी में लागत घटेगी और आमदनी बढ़ाने में भी मदद मिलेगी ड्रोन से ड्रोन दीदी 15 मिनिट में एक एकर शेत्रफल में पेस्टिसाइड या नैनो यूरिया का छिरकाव कर पाएंगी जिसके लिए वो प्रती एकर 200 रुपे चार्च करेगी अगर एक दिन में 25 एकर पर लगी फ़सल पर शिरकाव करती हैं तो उसे प्रते दिन 5000 रुपे की आमदनी होगी अब एक साल में उसने तीन महीने के बराबर भी काम किया तो उसे करीब 4,05,000 रुपे की आमदनी होगी ऐसा इसलिए संभव है क्योंकि करीब 4-5 गाउं के कलस्टर में एक नमो ड्रोन दीदी को काम मिलेगा अब सवाल उटता है कि आखिर किनहे मिल सकता है ड्रोन दीदी योजना का लाब तो बता दे कि केंद्र सरकार द्वारा साल 2023 में प्रधान मंत्री ड्रोन दीदी योजना की शुडवात की गई थी इस योजना को देश्वे खेती में नई तकनीक का इस्तमाल करते हुए ड्रोन से उर्वर को कीट नाशकों का छिड़काव करना सिखाय जाना है ड्रोन दीदी योजना के लिए 10 से लेकर 15 गाउं के स्वेम समूहों की महलाओं को एक साथ प्रशीक्षन दिया जाता है जिन में 15 दिन की ड्रोन चलाने की ट्रेनिंग दी जाती है इस योजना के तहट जो महलाओं ड्रोन दीदी के रूप में काम करें कि उन्हें 15,000 सालरी के तौर पर दिये जाएंगे इस योजना का लाब लेने के लिए महलाओं को स्वेम सहायता ग्रुप से जुड़ा होना जरूरी है महलाओं की उमर 18-37 के बीच होनी जरूरी है और आवेदक निम्न आर्थिक वर्ग से होना चाहिए अगर कोई महला इस योजना का हिस्सा बनना चाहती है तो उसे रजिस्ट्रेशन के लिए एक इंटर्व्यू क्लियर करना होता है इसके बाद लिखित टेस्ट होता है जुसमें पास होने के बाद एक हफते का थियोरी कोर्स और एक हफते की ट्रेनिंग दी जाती है ड्रोन दीदी बनने वाली महलाओं को सरकार की तरफ से निशुल का ड्रोन भी दिया जाता है कैसे कर सकते हैं आवेदन सबसे पहले आपको योजना की आदिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा इसके बाद आपके स्क्रीन पर होम पेज खोल जाएगा यहां डैश्बोर्ट पर नए पंजी करन या साइन अप या ओनलाइन आवेदन पर क्लिक करना होगा इसके बाद मांगी जा रही आवश्चिक जानकारी दर्च करनी होगी मांगी जा रहे आवश्चिक दस्तावेज भरने होगे फार्म भरने के बाद एक बार उसे अच्छे से जाच लेना होगा अन्त में सब्मिट या जमा करें पर क्लिक करें देखा जाए तो नमो ड्रोन दीदी योजना एक अनूठी योजना है जिसके तहट ग्रामिन भारत पर ध्यान केंदृत करते हुए महलाओं को सशक्त बनाने का प्लानिंग की गई है अब आदूनिक्ता के साथ ही महलाएं एगरी कल्चर में अपना योगदान करेंगी और कर भी रही है फिलाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही देश तोनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए सी न्यूज भारत